हेलो दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं gk के सीरीज में। इस सीरीज में 25 वैसे क्वेश्चन को मैं लिया हूं जो अक्सर किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हों। आशा करता हूं आप इन सभी प्रश्नों का सही उत्तर दोगे और अगर नहीं दे पाते हो तो आप उन्हें याद करके जाओगे। ये किसी भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा दोस्तों। आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है, मध्यकालीन भारत में फनम शब्द किसे निर्दिष्ट करता था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, फनम शब्द सिक्के को निर्दिष्ट करता था। सेकंड क्वेश्चन की ओर देखेंगे दोस्तों, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन कुलहदारन कहलाते थे? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, कुलहदारन के रूप में सैयद जाने जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री, गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? यह बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी को पता होगा। गुप्त साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था। क्वेश्चन नंबर फोर, किसके राज्यकाल में योग वशिष्ठ का निजामुद्दीन पानीपति द्वारा फारसी में अनुवाद किया गया था? इसका सही आंसर होगा दोस्तों, अकबर के राज्यकाल में, या तो बोले अकबर के कार्यकाल में। प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में भवभूति, हस्तिमल तथा क्षेमेश्वर क्यों प्रसिद्ध थे? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, ये सभी प्रसिद्ध नाटककार थे। प्राचीन भारतीय गुप्त राजवंश के समय में घंटाशाला, कदूरा तथा चोल किस लिए विख्यात थे? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, ये सभी व्यापार करने वाले बंदरगाह के रूप में जाने जाते थे। क्वेश्चन नंबर सेवन, बौद्ध संघों के आचरण के नियमों का संकलन किस ग्रंथ में मिलता है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, इन नियमों का संकलन विनय पिटक में मिलता है। क्वेश्चन नंबर एट, किस शासक ने अपने सिक्कों पर शाक्य मुनि बुद्ध की आकृति अंकित करवाई थी? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, कनिष्क ने अपने सिक्कों पर शाक्य मुनि बुद्ध की आकृति अंकित करवाई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस इतिहासकार ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था? ये एक आसान क्वेश्चन है और हर साल किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाती है। डॉक्टर वी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा था। क्वेश्चन नंबर टेन, विधि के नियमित वर्गीकरण का उल्लेख सर्वप्रथम किस स्मृति में मिलता है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, विधि के नियमित वर्गीकरण का प्रथम उल्लेख मनुस्मृति में मिलता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गुप्तकालीन दशावतार मंदिर कहाँ स्थापित है?
इसका सही उत्तर होगा दोस्तों गुप्तकालीन दशावतार मंदिर देवगढ़ में स्थापित है। Question number twelve, B R Ambedkar का संविधान सभा में निर्वाचन किस राज्य से हुआ था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था। ये क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हो दोस्तों, आप लोग इसे एक बार अंडरलाइन जरूर कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सदस्य के दो क्रमिक अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय अंतराल की अनुमति है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अधिकतम छह माह के, यानी छह महीने का समय अंतराल होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठकें किस लिए आयोजित की जाती हैं? भारत में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक उस विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए आयोजित की जाती है जिस पर दोनों सदनों में मतभेद होता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किनके द्वारा कहा गया था? इसका सही उत्तर होगा सरोजिनी नायडू के द्वारा कहा गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जम्मू कश्मीर का सदर रियासत पदनाम कब बदलकर राज्यपाल कर दिया गया? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों जम्मू कश्मीर का सदर रियासत पदनाम उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में बदलकर राज्यपाल कर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अशोक ने कलिंग युद्ध किस वर्ष में लड़ा था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अशोक ने कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ा था। सामान्यतः विधानमंडल के ऊपरी सदन के सदस्यों की कुल संख्या निचले सदन की कुल संख्या की एक तिहाई होनी चाहिए, क्या यह सच है? तो इसका उत्तर होगा हाँ, यह सच है। भारत के संविधान के अंतर्गत राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन राष्ट्रपति होगा? बहुत ही आसान क्वेश्चन, भारत के मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी? अनुच्छेद 343। क्वेश्चन नंबर 21, दिल्ली को एनसीटी यानी राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन से बनाया गया? इसका सही उत्तर होगा उनहत्तरवां संशोधन से। Question number 22, poverty and un British rule in India नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों 1901 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 23, मौर्य साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? बहुत ही आसान क्वेश्चन।
बृहद्रथ इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 24, महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में आमरण अनशन का प्रयोग पहली बार कब किया? यानी वहीं से शुरुआत हुआ था आमरण अनशन का, अहमदाबाद के मिल मजदूरों के आंदोलन में। क्वेश्चन नंबर 25, भारत चीन के मध्य उन्नीस सौ बासठ में किस तिथि को युद्ध प्रारंभ हुआ था? आपको डेट बताना है और इसका सही उत्तर होगा 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी को।